फरहत तुम यहां बैठे हो बेटा क्या हुआ कुछ परिशान लग रहे हो तुम बाबा वो लड़की मुझसे बात नहीं करती कौन सी लड़की वो वाली वो नफर्द करती है मुझसे हो सकता है ऐसा ना हो वो पसंद करती हो तुमें लेकिन चुपा रही हो तुमसे कभी भी जल बाजी में कोई राय कायम नहीं करते चलो बाबा को मुझकरा के दिखाओ चलो शाबाज देखो फरद बेटा हर चीज़ का एक वक्त होता है जरूरी नहीं कि जिसे आप पसंद करें वो भी आपको पसंद करता हो प्यार हमेशा प्यार के बदले मिलता है कभी भी किसी का प्यार जबरदस्ती नहीं लिया जा शकता इनसान को चाहिए कि वो अपना किरदार ऐसा बना ले कि दुन्या खुद बखुद उससे प्यार करने लग जाये ये भी देखना जरूरी है कि जिससे हम प्यार करते हैं वो हमारे प्यार के काबिल है भी या नहीं और अगर जिन्दगी में गलत इन्सान आ जाए तो जिन्दगी तबाह हो जाती है समझ रहे हो नब और हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि आपकी वज़ा से किसी को दुख ना हो एक बात याद रखो मेरे बेटे अगर तुम्हारी वज़ा से किसी को दुख पहुँचेगा तो तुम कभी भी खुश नहीं रह पाओगे इसलिए कभी किसी को दुख मत देना जिन्दगी बहुत खुबसूरत है इसे हमेशा जिन्दा दिली से जिना चाहिए आओ तुम्हे कुछ दिखाता हूँ आजाओ मेरे साथ इस फूल को देखो देखने में ये कितना खुबसूरत लगता है लेकिन इसके साथ कांटे भी होते है अगर फूल को जल्दबाजी में तोड़ने की कोशिच करोगे तो कांटे चुप जाएंगे